मैं फोर्थ स्टेट के इस चैनल से कहना चाहता हूँ, एक भी बात मेरी, मेरे परिवार की अगर बताएं, मैंने पहले भी दो तीन चैनल्स में कहा है, अब लेके आइए, फिर दावे से कहता हूँ, एक भी इंस्टांस कोई व्यक्ति के हाँ मैंने किया है या मेरे से इच्छा, जो इवन के इच्छा भी प्रकट की गई है, कोई एक भी बात दिलाओ, मैं राजनीति से रिजाइन कर दूंगा। तीन साल हमने सरकार चलाई है और हमने साबित भी किया है जम्मू को, जम्मू का हिस्सा देने में जितना इन तीन सालों में हुआ और नहीं, मतलब इतने छोटे अरसा में कभी हुआ नहीं है जम्मू के लिए। मैं पूरे दावे से कह सकता हूँ कि एक भी कोई बात बताए कि हमने कोई नेशनल इंटरेस्ट में या जम्मू के इंटरेस्ट में या लद्दाख के इंटरेस्ट में या कश्मीर में भी जो जनरल पब्लिक है उनके इंटरेस्ट में को हमने वाच नहीं किया हो। मेरी ज़मीन है, मैं ओनर हूँ, मैंने यहाँ पर जो है लोन लिया, साठ लाख का लोन लिया है जेके बैंक से, और उसके ऊपर घर पार्टी फैसला करती है और पार्टी जब फैसला करेगी, ठीक है, तो उसको मानेंगे।
आप देख रहे हैं the fourth state, मैं गौहर, और आ, हम आपको थोड़ा सा मैं इसकी जो है बांधना चाहता हूँ। कुछ जो है पॉलिटिशियन ऐसे होते हैं जो अपनी छाप छोड़ जाते हैं और आज वैसे ही एक पॉलिटिशियन हमारे साथ हैं, one of the senior leader Jammu Kashmir UT के, one of the senior leader Bhajpa के, none other than Dr Nirmal Singh ji हमारे साथ हैं। सर, the fourth state में बड़ा बड़ा स्वागत है सर आपका।
जी, बहुत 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 धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
सर, पहला प्रश्न थोड़ा सा तीखा सर, आ, मिस किया जा रहा है आपको सर, लोगों लोग भी कह रहे हैं Dr Nirmal Singh ji कहाँ हैं, और ख़ासकर कैडर की अगर बात करें भाजपा के, हमारी जो बात ऑफ तक रिकॉर्ड होती रहती है उनसे ऑफ the camera, वो भी कह रहे हैं कि Dr Nirmal Singh ji पता नहीं कहाँ गायब हैं। सर आप दिखते भी नहीं, ऑफिस में भी नहीं दिखते, बड़े बड़े फंक्शंस में भी नहीं दिखते।
नहीं, ऐसा नहीं है, पीछे कोरोना के कारण थोड़ा सा एक्टिविटी रिस्ट्रिक्टेड हो गई थी, लेकिन मैं जैसे परसों ही मैं वहाँ से आया हूँ, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से आया हूँ और बसोली मेरा घर है, तो उस और मेरा जाना रहता ही है। आ, बाकी जो फंक्शंस होते हैं वहाँ हम रहते भी हैं, लेकिन कोरोना के कारण हो सकता है, लेकिन हाँ इतना ज़रूरी है कि जिस प्रकार का प्रदेश में घूमना होना चाहिए, ऐसा इसमें ज़रूर कमी थोड़ी आई है, ये तो आप सही बात कह रहे हैं। लेकिन पार्टी जो जिम्मेवारी लगाती है, हम पार्टी की जिम्मेवारी निभाने जाते हैं।
सर, आ, कुछ चर्चाएं चल रही हैं और कुछ जो है बाज़ार चर्चाओं से गर्म है, और कई लोग भी कह रहे हैं कि Dr Nirmal Singh ji कहीं संन्यास तो नहीं लेने लगे पॉलिटिक्स से, या फिर उनको थोड़ा किनारा तो नहीं कर रहे कुछ भाजपा के ही बड़े लीडर जो हैं सेम Dr Nirmal Singh को थोड़ा किनारे में कर रहे हैं।
नहीं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ऐसा है नहीं।
आ, लेकिन है कि जितना रोल पार्टी देती है वो हम करते ही हैं। और अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में चाहे बिलावर है वहाँ कॉन्स्टिट्यूएंसी, चाहे बसोली है जो मेरा घर है, वहाँ हमेशा मतलब पिछले महीने भी कोई चार बार मैं गया हूँ जम्मू से।
मैं सर ऑफिस में बड़ा मिस किया आपको, ऑफिस आप जाते ही नहीं।
ऑफिस में जब कोई बैठक बुठक होती है तो मेरा जाना होता है, कोई मीटिंग पर जब बुलाया जाता है मैं पक्का जाता हूँ, मैं कोई बैठक मिस नहीं करता है। हाँ, इस प्रकार से रूटीन वाला वो ठीक है, आप वो सही कह रहे हैं, रूटीन में मेरा रूटीन में मेरा जाना कम होता है, पार्टी जिम्मेवारी लगाती है तो तब जाते हैं हम, ज़रूर जाते हैं।
सर बड़ा क्लोज माना गया है कविंदर गुप्ता साहब आपको, सत शर्मा जी को, मगर यही तीन चार जो नेता हैं वो बड़ा मिसिंग दिख रहे हैं अभी, ऑफ द कैमरास दिख रहे हैं, ऑफ द पिक्चर दिख रहे हैं। सर कुछ ना कुछ तो चल रहा है सर, अगर आप बताना चाहें कुछ ना कुछ सर, पार्टी लाइन में कुछ ना कुछ तो चल रहा है।
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, आ, क्योंकि हम ये मान नहीं सकते, क्योंकि जो पार्टी है आज जो पार्टी है उसमें जिनके आपने नाम लिए हैं, हम सभी का एक टीम वर्क के तौर पर सभी का योगदान है और पार्टी जो है वो इस प्रकार का नहीं है, ऐसा नहीं, मैं नहीं मानता इस बात की।
अ, और जो है कई सर चर्चाएं इस वक्त चल रही हैं, खासकर डिप्टी सीएम सर जब आप बने आ, तब की एक बात जो है मेरे बहुत ध्यान में आ रही है। आ, लोगों ने कहा कि Nirmal Singh जी का नाम था मगर ऐसी फेयर लिस्ट में नहीं था कि वो डिप्टी सीएम जी बन जाएं, और कहीं ना कहीं पार्टी की तरफ से भी बड़ा थोड़ा उनको थोड़ी रोक थी, बड़े सारे लीडर और जो है क्लेम कर रहे थे जो बड़े बड़े मार्जिन से जीते। अ, तो अ, कहीं ना कहीं आरएसएस का रोल है आपको डिप्टी सीएम लाने में, क्या क्या मानते हैं सर आप, ये बात सही है?
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि जब ये तय हुआ, डिप्टी सीएम का तय हुआ, तब आ, मैं लगभग सभी से सीनियर था, काफ़ी लोग नए थे, आ, और पार्टी ने भी शुरू से ही, मैं स्टेट प्रेसिडेंट था, मैं स्टेट का जनरल सेक्रेटरी रहा, प्रेसिडेंट रहा, और उसके बाद नेशनल एग्जीक्यूटिव का लगातार मैं सदस्य रहा हूँ। तो इसलिए
मगर सर ये बातें कहीं भी छुपी नहीं है कि बड़े सारे लोग जो है वो क्लेम कर रहे थे अपना दावा डिप्टी सीएम जी के लिए। रमेश पापा जी के साथ आप बड़े क्लोज थे, जाते भी रहते थे, कह रहे थे कि आरएसएस जो है वो बैक कर रहा है उन्होंने जो है Dr Nirmal Singh जी को।
देखिए, होता क्या है कि राय सभी की ली जाती है, लेकिन फैसला भारतीय जनता पार्टी करती है। और आपको पता होगा या याद होगा कि अरुण जेटली जी यहाँ आए थे, हमारे all India general secretary Arun Singh ji यहाँ पर आए थे, और उन्होंने सभी जितने भी एमएलए से उनसे बातचीत करते हुए और सभी से राय लेते हुए उन्होंने तब ये तय हुआ था और पूरा प्रोसेस से हुआ था। बाकी हाँ, राय जो परिवार जो होते हैं, संघ विचार परिवार के लोग जो हैं उनसे होता है, मतलब एक कंसेंसस की बात होती है। तो इस प्रकार की बात नहीं थी भाई एक तरफा हुआ जब कुछ है, इस प्रकार का नहीं था, सोच समझ के हुआ। और सभी को ये विदित है, तीन साल हमने सरकार चलाई है और हमने साबित भी किया है जम्मू को जम्मू का हिस्सा देने में। आज भी मैं कहूँगा कि जितना इन तीन सालों में हुआ और नहीं, मतलब इतने छोटे अरसा में कभी हुआ नहीं है जम्मू के लिए। और जिस तरीके से मैं पूरे दावे से कह सकता हूँ कि एक भी कोई बात बताए कि हमने कोई नेशनल इंटरेस्ट में या जम्मू के इंटरेस्ट में या लद्दाख के इंटरेस्ट में या कश्मीर में भी जो जनरल पब्लिक है उनके इंटरेस्ट में को हमने वाच नहीं किए हों, तो हमने पूरा तीन साल जो किया है मुझे तसल्ली है। लोग क्या कहते हैं वो जो ऐसा मैं वो नहीं मुझे मालूम, लेकिन फिर भी लोग अप्रिशिएट करते हैं, तो हमें पूरी तसल्ली है कि जो हमने काम किया। अर्बन डेवलपमेंट में आप देखें, आज जो मल्टी टायर पार्किंग जो बनी है।
सर एक सेकंड मैं आपको काटना चाहूँगा। नेशनल इंटरेस्ट की आपने बात की तो एक प्रश्न जो है वो कहीं आ, मेरे दिमाग में आया। सर आ, मैं आपके घर तक आ रहा था तो सर काफ़ी अच्छा है और जहाँ बना है वो भी अच्छा है, कहीं जो है ग्रीनरी भी बड़ी अच्छी दिखी, मगर आपका घर बड़ा विवादों में रहा सर। नेशनल इंटरेस्ट की आपने बातें की तो सर तभी मेरे दिमाग में ये क्वेश्चन आ गया, वरना था नहीं कहीं। आ, घर बड़ा विवादों में रहा, कहा गया कि आर्मी ने जो है सवाल उठाए थे कि ये Dr Nirmal Singh जी का जो घर जहाँ पे बन रहा है ये जो है हमारी बहुत कंटोनमेंट के पास है और किसी को परमिशन नहीं होती यहाँ पे बनाने की, और कहीं जो है उन्होंने लेटर्स भी लिखी रेवेन्यू डिपार्टमेंट को और कई डिपार्टमेंट्स को, मगर ये आप पे आरोप लगा कि Dr Nirmal Singh जी ने डिप्टी सीएम थे और उन्होंने अपना जो है इन्फ्लुएंस यूज़ किया और घर कहीं ना कहीं बना ही लिया। नेशनल न्यूज़ में भी आया, कई एक्टिविस्ट ने भी सवाल उठाए और कईयों के साथ जो है आपका मटमुटाव भी हुआ उस बात को लेकर। क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, आप सहयोग से यहाँ पर आए हैं तो आप ज़रूर कैमरा लेके जो है आगे पीछे ज़रूर कैमरा मारिए, कहीं आर्मी आपको दिखेगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर है मेरे सामने आगे जो है पूरा गांव बसा है, जो आर्मी की जो वहाँ तार लगी है उसके पास बसा हुआ है पूरा जितना भी ये क्षेत्र है, तो आर्मी यहाँ पास नहीं है। हाँ, एरियल डिस्टेंस के तौर पर ज़रूर ये बात आई थी, लेकिन जो लीगली इस लैंड को ये जो है प्राइवेट घर हैं बाकी चीज़ें, अभी आर्मी ने कभी भी उसको एक्वायर नहीं किया है। उनके अंदर का जो एरिया उसका जो रेंट ज़रूर देते हैं। तो और ये कानून जो जो हमारा केस है जो वो वहाँ पर है अपना हाई कोर्ट में, ऑनरेबल हाई कोर्ट में चल रहा है। आर्मी ने मुझ पर केस नहीं किया।
मगर सर भाजपा जो है नेशनल नेशनलिज्म की बात करती है, बिल्कुल नेशनल जिस तरीके से नेशनलिज्म, मगर आर्मी ने सर अगर ऑब्जेक्शन किया तो आप लोगों को मान जाना, सर आपको मान जाना चाहिए था।
आर नहीं तो इसमें नहीं नहीं देखिए, ऑब्जेक्शन की बात, नेशनलिज्म का मतलब क्या होता है?
जो हमारा राइट भी है, मेरी ज़मीन है, मैं ओनर हूँ, मैंने यहाँ पर जो है लोन लिया, साठ लाख का लोन लिया है जेके बैंक से, और उसके ऊपर घर बनाया है, लोन से लेके ले, मैंने घर बनाया है। ऐसे बाकी लोगों का है। तो आप देखें, ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये एक तरफा रिपोर्टिंग नहीं होनी चाहिए। आप देखिए पूरे, आप आप सा, सामने जो है आ, क्या नाम, सामने ही जो है, अगर आप चलेंगे मेरे साथ चलें, मैं बताऊंगा किसके कौन कौन कहाँ विद्यमान है।
नहीं बिल्कुल सर, तभी हमने आपसे
या केसी वालों का है, फार्म हाउस है, उसके आगे एक जो है पूरा गांव है, वन गांव पड़ता है। इवन के ये जो अगर देखेंगे तो जो हमारे आ, ये जो है आ, जो विस्थापित जो है हमारे कश्मीरी पंडित, उनके चार टावर्स हैं, वो भी उसी रेंज में आते हैं जिसको आर्मी कहती है। बहुत से इलाका है जो नगरोटा का आता है। तो ऐसे बाकी जगहों जिसके बाकी एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, जहाँ उनके लोगों के घर हैं, या बाकी एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, इस तरीके से उसी रेंज में मेरा घर भी बना है। लेकिन जब हमने यहाँ पर ज़मीन खरीदी, जहाँ लोन लिया, जहाँ बाकी जो है जहाँ नक्शा पास किया, कहीं भी रेवेन्यू रिकॉर्ड में इस प्रकार की बात नहीं थी। अगर ये बात होती, अगर होती तो हम लेते नहीं।
क्या क्या लगता है सर आपको फिर हमारी बहुत रिस्पेक्टेड आर्मी है आ, उन पे तो कोई प्रश्न उठाया नहीं जा सकता, जो काम करते हैं बहुत सोच समझ के करते हैं, एडवाइस लेके करते हैं, अपने सीनियर से बात करते हैं, फिर उन्होंने क्यों सर ऐसा जो है?
ये तो मैं आप उनको पूछें, क्योंकि ज़रूर उन्होंने जो क्लेम किया है, हज़ार गज का क्लेम किया है, तो वो केस चल रहा है, वो केस चल रहा है, जो भी ऑनरेबल हाई कोर्ट जो है फैसला देगी उस पर लागू होगा, जैसे बाकी लोगों के ऊपर लागू होगा, मेरे पर भी लागू होगा। मैंने जो है खुद पार्टी बना, मेरे पर केस नहीं था, लेकिन मैंने खुद आया कि क्योंकि इनडायरेक्टली मुझे चीज़ जो इफेक्ट कर रही है, तो इसलिए मैंने ऑनरेबल हाई कोर्ट को मैंने रिक्वेस्ट किया, तो वो केस चल रहा है। तो इसलिए ये जो है नेशनलिज्म, जो आर्मी का नेशनलिज्म है, आर्मी की जो सुरक्षा है, उसको इसके साथ नहीं जोड़ना चाहिए। ये जो है उसका अपना है, क्योंकि आर्मी के अपने राइट्स हैं, उनका अपना क्लेम है, हमारा अपना क्लेम है, तो होता भी है ना, बाप बेटे में भी बात होती है, तो इसलिए उस प्रकार इसके जोड़ने की आवश्यकता नहीं है।
चलिए सर इस टॉपिक को बंद करते हैं क्योंकि अभी ये मैटर जो है कोर्ट में भी है। आ, अगर सर क्योंकि जो है प्रेसिडेंट हैं भाजपा के जम्मू कश्मीर यूटी के, वो क्लेम करते हैं कि जो है भाजपा जो है बहुमत से आएगी और भाजपा जो है यहाँ पर सरकार बनाएगी। तो अगर सरकार बनाती है Dr Nirmal Singh जी का उसमें क्या रोल होगा और क्या पोर्टफोलियो लगता है आपको मिलना चाहिए या मिल सकता है?
देखिए, ये बड़ा हाइपोथेटिकल क्वेश्चन आपने किया है। का, कारण ये है कि हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। आ, मैं काफ़ी पुराना कार्यकर्ता हूँ और हम भारतीय जनता पार्टी की जो आइडियोलॉजी है, जो उनके जो प्रोग्राम्स होते हैं, जो उनकी जो है जो काम मिलता है उसको करते हैं, और पार्टी क्या निर्णय करेगी, क्या तय करेगी, उसके मुताबिक हम करेंगे।
तो इसलिए आज मैं कहूँ कि मैं ये बनना चाहता हूँ, ये हमारी परंपरा नहीं है।
अगर सर एक कोई अगर आप पोर्टफोलियो अपने लिए सोचते हैं एज अ पर्सनल चॉइस।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता, मेरा कोई प्राइवेट अफेयर नहीं है ना, ये जो मेरा नहीं है तो मैं अपने घर के बारे में यहाँ के बात कह सकता हूँ, लेकिन पार्टी है, पार्टी जो एक सिस्टम होता है, सिस्टम में जो चीज़ें तय होती है उसी के मुताबिक चलते हैं। इसमें जो है मेरा कि मैं ये कहता हूँ, मैं सोचता हूँ, मैं इस लेवल पर आके मैं ये बात जो है थोड़ी मैं कहना चाहिए, मेरे लेवल के व्यक्ति को ऐसा नहीं कहना चाहिए।
समझदारी सुनी थी सर आपकी, <laughs> मगर समझदारी अभी मैं देख भी रहा हूँ। सर एक और क्लेम जो है वो प्रेसिडेंट जो है भारतीय जनता पार्टी के कहते हैं, रविंद्र रैना जी की हम बात करें, वो कहते हैं कि आ, आ, हमारा जो है सीएम भी आएगा, तो सीएम के लिए सर तीन ही फेसेस हमें दिखते हैं और जनता में भी इस वक्त तीन फेसेस वो बड़े फेमस है। आप पे तो सर चर्चाएं हो रही है कि Dr Nirmal Singh जी कहाँ हैं, वो मैंने आपसे पूछा। एक तो सर आपका फेस सीएम के लिए देखते हैं क्योंकि आप डिप्टी सीएम भी रहे, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी का भी देखते हैं और रविंद्र रैना जी का खुद का भी देखते हैं। आपको इन तीनों में से, आप मेरे को पता है आप बोलोगे कि ये जो है सेंटर डिसाइड करेगी, हाई अथॉरिटी डिसाइड करेगी, वो ठीक है। पर्सनली Dr Nirmal Singh जी को क्या लगता है कौन इसमें से बेस्ट दिखेगा अगर जनता का, जनता के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना हो?
देखिए, नरेंद्र भाई मोदी जब उनको प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट बनाया गया ना, तो उन्होंने कभी ये इच्छा नहीं की थी, अटल जी ने कभी इच्छा नहीं की थी, या बाकी लोगों ने इच्छा नहीं की थी। पार्टी फैसला करती है और पार्टी जब फैसला करेगी, ठीक है, तो उसको मानेंगे। आपको पता है कि जिस जिस दौर से मैं गुजर के आया हूँ, मैं लोकसभा लड़ता था, फिर असेंबली लाया, फिर असेंबली में आया, तो हमने कभी भी इस प्रकार की बात जो है कभी जतलाई नहीं। तो इसलिए हम पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
मगर सर जैसे आपने एग्जाम्पल दी नरेंद्र मोदी जी की और अटल जी की, कहीं ना कहीं लग रहा है कि आप वही एग्जाम्पल अपने लिए भी दे रहे हो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, मैं कहता हूँ कि मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उनको जब बनाया गया था तो उनका नाम नहीं था, ठीक है, मैं उनके साथ कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, मैं कार्यकर्ता के तौर पर, जैसे वो कार्यकर्ता थे जैसे हम कार्यकर्ता हैं, उनको जिम्मेवारी दी, वो गए। अगर ये तय होता है नरेंद्र भाई मोदी ने गुजरात में ही रहना है तो गुजरात में रहते वो।
तो पर्सनली आपको क्या लगता है, अगर पर्सनली, अगर आप पर्सनल ओपिनियन देखा जाए, राजनीति को छोड़ के साइड पे एक कॉमन वोटर, आप भी वोट कास्ट करेंगे, तो आपको क्या लगता है कौन सा बेहतरीन, बेहतरीन चेहरा होगा?
देखिए, ये इस वक्त ये बात कहना, इस वक्त बात कहना जो है मुझे लगता है सही नहीं होगा, क्योंकि पहले पार्टी जो है उसके लिए तैयारी कर रही है और हमारी पार्टी का ये लगभग परंपरा है, जैसे आपने देखा होगा कि बंगाल में भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, किसी को लीडर जो है डिक्लेयर नहीं किया है, तो पार्टी इस प्रकार की, तो बाद में जाके जब पार्टी जीतती है उस समय क्या फैसला होगा, कौन होगा, जम्मू कश्मीर के बारे में नहीं कह रहा नहीं करेंगे, कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। तो इसलिए हमारी पार्टी में इस प्रकार की बातें जो है, बड़े एम्बिशंस रखना इस प्रकार की बात नहीं चलती। एम्बिशियस होना ज़रूर है, लेकिन ओवर एम्बिशियस अगर मैं ये कहूँगा कि उसको बनाओ, जो उसको बनाओ, या मुझे बनाओ, ये ओवर एम्बिशियस होने की बात है। तो इसलिए उस बात में हम आते नहीं, क्योंकि हम एक बड़े काज के लिए जो है सब हम लगे हुए हैं और पार्टी ने इतना बड़ी जिम्मेवारी दी, डिप्टी सीएम बनाए, उसके बाद स्पीकर बनाया मुझे, मैं प्रदेश अध्यक्ष रहा हूँ। तो इसके बाद कोई बहुत बड़ी वो रखना कि नहीं जी अभी मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, हमने पहले नहीं की तो आज आगे क्या करेंगे। जो पार्टी जो निर्णय करेगी, जो भी होगा, जो रोल मिलेगा तो वो हम करेंगे।
सर जब आप डिप्टी सीएम रहे एक बड़ी खासियत देखी गई सर, सेंटर से जो कनेक्शन था और सेंटर के साथ जिस तरीके से बात पहुंचाना है, बात मनवाना, बड़ा ज़बरदस्त तरीके से होता था। कुछ चीज़ें वहाँ पे भी थोड़ी ऑफ रही, मगर लगभग अगर देखा जाए उसको कुल मिला के तो बड़ा अच्छा रहा। मगर अभी अ, एक तरीके से गवर्नर साहब, पॉलिटिकल गवर्नर बोला जाता है मनोज सिन्हा साहब को, और वो भी आपके हैं, मगर फिर भी जो है कहीं ना कहीं बात की जाए अगर सेंटर से अपनी बात मनवाने की तो नहीं दिखता वहाँ पे। अगर बात की जाए B S F C S F की तो वो नहीं दिखता, जो हमारे पी एच ई वाले हैं उनका नहीं दिखता, प्राइवेट जो टी, ये अभी जो टीचर्स हैं टेन प्लस टू के लेक्चरर्स हैं उनका नहीं दिखता, बात कहीं ना कहीं कन्वे नहीं हो रही। आप क्या खामी समझते हैं सर?
देखिए, इसमें कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जो सीधे अपने यूटी गवर्नमेंट के साथ संबंधित हैं। तो मुझे पूरा आशा है कि गवर्नर साहब बहुत ही मैच्योर्ड और बहुत ही अनुभवी व्यक्ति हैं और जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, थोड़े समय में जिस प्रकार से उन्होंने अपनी पकड़ बनाई है, तो आने वाले वक्त में वो ब्यूरोक्रेसी का जो है ठीक ब्यूरोक्रेसी ठीक लाइन पर चले, वो पूरा और
आप बोल रहे हैं ब्यूरोक्रेसी की गलती, ब्यूरोक्रेसी नहीं चल रही ठीक है।
नहीं, ब्यूरोक्रेट्स जो होते हैं उनसे काम लिया जाता है, हम भी थे, हम भी लेते थे, काम लिया जाता है, तो ठीक है। उसमें से आ, मतलब ये, ये तो पॉलिटिकल जो लीडर है, जो क्योंकि ये एलजी रूल है, गवर्नर रूल है, मतलब एलजी का रूल है, इसलिए सारी चीज़ें एडवाइज़र भी उनके एडवाइज़र्स हैं, वो इंडिपेंडेंट कैपेसिटी में नहीं है जैसे मिनिस्टर्स रहते हैं। तो चीज़ें जो हैं वो एलजी साहब के इर्द गिर्द सारी घूमती हैं, तो इसलिए वो ठीक तरीके से ये जो फैसले हैं, चाहे पीएचई के हैं या एसआरओ 520 की जो बात आप कर रहे हैं, सिर्फ पीएचई नहीं है, पीडीडी के लोग हैं और भी बाकी डिपार्टमेंट्स के लोग हैं, रेबरे खेल के लोग हैं, तो उनको ठीक है, वो तो क्या हमारी जब भी बात होती है एलजी साहब से उनके सामने रखते हैं तो प्रोसेस में है।
रहबरे खेल के लोग। सर बी एक एक सेकेंड सर, मैं आपको काटूंगा यहाँ पे, सॉरी काट रहा हूँ। B S F C S F का जो मुद्दा है वो बहुत उभर के आ रहा है और B S F C S F वाले बार बार जो है क्लेम कर रहे हैं कि हमें जो है आश्वासन दिया गया, मगर अब आश्वासन से जो है कहीं ना कहीं भाजपा फिरती दिख रही है। Dr Nirmal Singh जी जाएंगे वहाँ पे, उनसे बात करेंगे बच्चों।
देखिए, मैं व्यक्तिगत तौर पर पार्टी का क्या स्टैंड है आ, मैं नहीं कहूँगा, मुझे पता नहीं है, लेकिन है मैं कहूँगा कि मैं सीधा मैं आर्मी में तो नहीं रहा, लेकिन मैं एनसीसी में था, मैं एनसीसी ऑफिसर भी रहा हूँ कि आर्मी की सिक्योरिटी फोर्स एक सिस्टम रहता है।
और उस सिस्टम में जो चीज़ें लोग आते हैं, ठीक है, जो सिलेक्शन होती है उनको लिया जाता है, उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होती। पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और वो स्वीकार भी नहीं करते, और मेरा मानना होनी भी नहीं चाहिए, तो इसलिए वो मानते भी नहीं है। तो इसलिए किन सर्कमस्टांसेस में क्या बात हुई मुझे मालूम नहीं है, मेरे साथ किसी ने बात नहीं, नहीं हुई है। लेकिन इतना ज़रूर था कि शायद एक बात आई थी कि कुछ वैकेंसीज इंक्रीज़ करने की बात थी, क्या थी मेरे ध्यान में नहीं है। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि जो आर्मी का, बीएसएफ का, बाकी सुरक्षा बलों का जो सिस्टम रहता है वो उसी के मुताबिक चलते हैं, उसके दाएं बाएं नहीं चलते। तो इससे मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा।
एक बात और सर बड़ी जो है पर्सनल लेवल की है और क्योंकि चर्चाएं रही हैं सर तभी मैं पूछ रहा हूँ, ऑपोजिशन पार्टीज़ के अगर लीडर हों या कोई हों, एक्टिविस्ट हों खासकर, मैं इशारा दे रहा हूँ आप समझ सकते हैं, उन्होंने काफ़ी ये आप पे इल्ज़ाम लगाए इनडायरेक्टली और कहीं ना कहीं रोष में आके कभी डायरेक्टली। उन्होंने कहा अगर हम खोलना पर आए राज तो हम भी बड़े करप्शन के राज खोल सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से सबकी ईडी फाइल, ईडी जिनके जिनके अगर छापा मारी, उन्होंने कहा खोल सकते हैं। Dr Nirmal Singh जी के टेन्योर में जैसे Dr Nirmal Singh जी ने करप्शन की है, खुद जो है वो पोस्ट का इस्तेमाल किया, और उनकी जो मैडम है, आपकी वाइफ जी की बात की, उनके द्वारा जो है बड़ी सारे जो है गेम्स की गई और कहीं कहीं से जो है पैसा लिया गया, करप्शन की गई। ये इल्ज़ाम बड़ा आप पे लगा, क्या बोलना चाहेंगे उन ओपोनेंट्स को?
देखिए, आप फोर्थ एस्टेट हैं, ठीक है, अपना नाम भी वैसा रखा है। मैं फोर्थ एस्टेट के इस चैनल से कहना चाहता हूँ, एक भी बात मेरी, मेरे परिवार की अगर बताएं, मैंने पहले भी दो तीन चैनल्स में कहा है, अब लेके आइए फैक्ट्स। ऐसे रूमर्स फैलाना, ऐसे करना, अनाप शनाप बोलना, घटियापन के लेवल तक आना जो है ये शोभा नहीं देता। मैं ज़्यादा जवाब देता नहीं हूँ, लेकिन मैं दावे से कहता हूँ, एक भी इंस्टांस कोई व्यक्ति के हाँ मैंने किया है या मेरे से इच्छा जो इवन के इच्छा भी प्रकट की गई है, कोई एक भी बात दिलाओ, मैं राजनीति से रिजाइन कर दूंगा, इवन के मेरे परिवार का कोई व्यक्ति भी आएगा तो। तो इसलिए मैं बिल्कुल स्पष्ट हूँ। तो आप ये बकवास जो करते हैं करते रहें, मतलब मेरे घर को लेके जिस प्रकार से बकवास करते रहे, फिर और आपको दिखा नहीं, आप जो है हज़ारों लोग हैं यहाँ पर जो रहते हैं, तो ठीक है, आर्मी के साथ जो इशू है वो है, वो अपनी जगह है, वो कोर्ट में है, लेकिन उसको एक मुद्दा बनाना, क्योंकि मेरे खिलाफ कोई कर नहीं सकते थे, उनके पास कोई है ही नहीं था। मैं कहता हूँ मैं पीडीडी में रहा हूँ, चार चार सौ इंजीनियर्स मैंने ट्रांसफर्स किए हैं, चार चार सौ इकट्ठा। और मैं दावे से कहता हूँ, मेरी एकमात्र मेरा डिपार्टमेंट था कि मैंने जो है जो है ये ट्रांसफ़र पॉलिसी लागू की है। चार चार सौ से थे, चार चार सौ थे। और आपके वो कमीशन शक्ति आप यहाँ हैं, वाकई हैं, जो भी किसी को पूछे लाओ ना एविडेंस लाओ, मैं कैमरे के सामने बात करूंगा भी हाँ ये क्या है। सिर्फ बकवास करना, आज एक भी बात सामने नहीं आई।
जो जो लोग भौंकते हैं भौंकने दे, मुझे कोई परवाह नहीं है।
सर आपके बयान कुछ जो है ना सर वो बड़ा चर्चा में रहे। आ, आ, आपके दौरान ही जो है अगर मेरे को क्लियरली याद है कि एनआईटी श्रीनगर का हुआ था इशू हुआ था, आपने बोल दिया माइल्ड लाठीचार्ज हुआ है, वहाँ पे कई बच्चे जो है घायल हुए थे और तिरंगा ही उठा रहे थे, हमारे देश का झंडा उठा रहे थे, बड़े फ़ख्र से उठा रहे थे, आपने बोल दिया माइल्ड लाठीचार्ज हुआ, बड़ा क्रिटिसाइज़ किया गया। एक और उसके साथ इल्ज़ाम बड़ा लगता है आप पे, कहा जाता है कि जैसे ही doctor Dr Nirmal Singh ji deputy CM की कुर्सी पर आए, लोगों से जो है मिलना बंद हो गए, कार्यकर्ताओं से मिलते थे, लोकल आम लोग अगर कोई समस्या लेके जा रहे हैं बड़ा कम देखा जाता है Dr Nirmal Singh साहब को जो है वो मिलते थे उनसे, ऐसे कहीं नहीं मिलते थे।
देखिए, ये जो आप जो बात कर रहे हैं, जो हमारे अपोनेंट्स थे ना, जिनके पास कुछ बोलने के लिए नहीं है, मैं कहता हूँ, मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी की बात बताऊँ, पैंसठ मैंने जो होते हैं ना, पूरे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को लेके अपने कॉन्स्टिट्यूंसीज में, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में मैंने काम किया। मैं जितना घूमा हूँ, लद्दाख में घूमा हूँ, कश्मीर में घूमा हूँ, जम्मू में घूमा हूँ, इतना शायद कोई घूमा हो।
सर वो बोलते घूमते ही तो रहते थे, मिलते नहीं थे।
नहीं नहीं, घूमना मतलब लोगों में जाते थे ना जी। घूमना कहते मैं वो थोड़े पे मैं सिकिंग कर रहा था, जिस प्रकार से चीफ मिनिस्टर्स लोग करते थे, जब मैं कोई वो कर रहा था, लोगों में रहते थे। पैदल चला हूँ मैं इन दिनों, ऐसा नहीं है कोई मिलते नहीं थे। सर ये तो ऐसे ही है, वो भी ये जो कोई इश्यूज थोड़ी है। चार साल के बाद इस प्रकार की बात जो है करना कि मिलते नहीं थे, कौन नहीं मिलता था, कौन कोई बताओ जिसने जो मुझे मिला नहीं, एक भी बताओ। और जितना ईजिली एक्सेसिबल मैं है, मेरे कश्मीर के लोग आज भी आते हैं, और जम्मू के लोग भी आते हैं, लद्दाख के लोग मुझे फ़ोन करते हैं। आप जाए सेक्रेटरीट में जाए पूछो, कश्मीरियों के लिए जितनी जो है जो भी आता था वो मेरे पास आता था। मैं कहता हूँ आज भी है, अभी भी मुझे कल बड़गांव से जो है एक प्रोफेसर साहब हैं, उनका लंबरदार का इशू है, तो मुझे वो, वो जो फ़ोन कर रहे थे, यहाँ मिलने के लिए आए, एक दूसरे जो है लोग मिल, मिलने के लिए आए, बीडीसी के लोग हैं, ये जो है अपने काउंसलर्स मुझे मिलने के लिए आते हैं, पहले भी आते थे। तो ये जो कहना तभी है नहीं, ऐसे परफॉर्म मैं बताता हूँ, बिजली की और जो है उसकी दो दो डिपार्टमेंट्स थे, हैवी डिपार्टमेंट्स थे, ठीक है, अपनी सरकार भी चलानी थी और पीडीडी के पीडीपी जैसे अलायंस पार्टनर के साथ डील भी करना था, अपने लोगों को भी संभालना था। तो उसके बावजूद भी जितना एक्सेसिबल मैं मैं था, तो मैं कह सकता हूँ, कोई बताए भी मैं मुझे मैंने समय जो मांगा, हाँ जो, जो मतलब है पे वो आए मैं मीटिंग में नहीं मिला हूँ तो हो सकता है कोई बात होगी। तो इसलिए मैं बहुत मेहनत की है हमने, बहुत।
एनआईटी के जो आपने माइल्ड लाठीचार्ज बोल दिया सर, सर
लेकिन आप मैं कहूँ, इंडियन एक्सप्रेस आपके चैनल पर कह रहा हूँ, उसके एडिटोरियल में मेरा नाम आया है, किसी एक मेरे जैसे छोटे व्यक्ति का, उसने कहा है, उसका क्या टाइटल क्या था, बीजेपी है has passed the first test. अगर कहेंगे तो मैं आपको वो एडिटोरियल बताऊंगा।
किस उसमें लिखा था सर? उन्होंने किस बात को कोट करते
उन्होंने कहा था एनआईटी का जो मसला डील किया गया, जिस तरीके से वहाँ सारी चीज़ें क्रिमिनलाइज हो रही थी, जिस तरीके से एनआईटी में लोकल वर्सेस आउटसाइड हो गया था और दोनों तरफ से रिएक्शन था तिरंगा को।
मैं बा, मैं बात आपकी अगर आगे मैं आप मैं आपकी बात पूरी आगे फॉरवर्ड करूँ।
हाँ नहीं, पूरी मेरी बात होने दीजिए।
नो डाउट सर बहुत अच्छे से मैनेज किया लोकल्स के आप यही बोलना चाहते हैं मैं आपके
इंडियन एक्सप्रेस जैसा जो है पेपर, नेशनल पेपर, अगर वो एडिटोरियल में लिखता है और मेरे by name Dr Nirmal Singh के नाम, डिप्टी सीएम के नाम पर लिखा है, और उसका जो था एडिटोरियल में जो हेडिंग था क्या था, the BJP has passed its first test, उन दिनों का इंडियन एक्सप्रेस निकाली, मेरे पास पेपर पड़ा हुआ है, तो ऐसे नहीं लिखता कोई। माइल्ड का कहा जब कुछ का लाठीचार्ज हुआ था तो वो कोई इशू थोड़ी ना है जी। इशू क्या है कि अल्टीमेटली जो है एक शब्द को लेके ऐसे घुमाने वाली बात नहीं है। लोग करते हैं, जो अपोनेंट्स रहते हैं वो तो उनको लगता है भी नहीं, और कहीं वो कमज़ोरी नहीं दिखी तो यही माइल्ड कहा जा जो है जो है स्वेयर कहा, वो अलग बात है। चलो, इसलिए वो ये कोई इश्यूज थोड़ी ना है।
सर पीडीपी की बात की आपने और सरकार भी आपने चलाई डिप्टी सीएम आप रहे। अभी जिस तरीके से पीडीपी के जो है कारनामे बाहर आ रहे हैं वहीदुर रहमान परा का कहीं एमिनेशन सप्लाई करना अपनी गाड़ी में लेके जाते थे महबूबा मुफ्ती जो हैं वो एक वहाँ के मिलिटेंट से लोकल मिलिटेंट से बात करती थी ऐसी जो है तथ्य सामने आ रहे हैं। भाजपा रही आप डिप्टी सीएम रहे सेंटर की एजेंसीज थी सेंटर था। सर आपको पता ही नहीं चला उस दौरान कि ऐसा हो रहा है।
देखिए, मैं होम मिनिस्ट्री मेरे पास नहीं थी, जिनके एजेंसीज रहते हैं, बाकी चीज़ें रहती हैं।
मगर सर आप ही की सरकार थी होम मिनिस्ट्री भी आप ही की थी।
नहीं, सरकार के, सरकार में ये, ये नहीं, ये जो इश्यूज़ हैं व्यक्तिगत तौर पर कौन कहाँ किससे मिलता है, क्या करता है, ये तो समय आके पता लगता है ना। घर में बेटा क्या कर रहा है, बाकी क्या रहा है, वो पता नहीं लगता, बाद में पता लगता है, ठीक है। तो इसलिए वो होना पे हमें पता नहीं लगा, क्योंकि हमारे पास कोई एजेंसीज नहीं थी, कुछ नहीं था। होम मिनिस्टर नहीं, सेंटर में तो वो तो सेंटर के ध्यान में होगा, तभी तो, तो बातें सामने आई, तभी तो जो है सरकार जो है तोड़नी पड़ी, हमें अपना विड्रॉ करने पड़ा पड़ा सपोर्ट।
सर सेंटर में आप ही की सरकार है सर। तभी आ गया था क्या सामने? तभी विड्रॉ किया आपने?
नहीं नहीं, डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आ रही थी, ये सारी चीज़ें जैसे पत्थरबाजों को छोड़ना, बाकी करना, ठीक है, बहुत सारी बातें आ रही थी। और ये हो सकता है एजेंसीज के पास ये सारी इंफॉर्मेशंस हों, तो इसलिए वो सारी उसी के कारण तो तोड़ी ना। लेकिन अभी कितना है, लगभग तीन साल और सरकार चलनी थी, छः साल अगर उस समय के होते।
सर फिर से मेरे को काटना पड़ेगा। तभी तो सर लोग बोल रहे हैं ओपोनेंट पार्टीज़ बोल रही हैं कह रहे हैं ये रहे पावर में साथ सेंटर में इनके पास सेंटर में ये थे सारी एजेंसीज इनके पास थी। अब जो है ऑफ़ द पावर आगे तो अब जो है बड़े बड़े राजनेता बड़े बड़े जो लीडर्स हैं जो इनको लगता है कि इनकी जो राजनीति वो ख़राब कर सकते हैं भारतीय जनता पार्टी की अब ये उन पर छापे मरवाए हैं। तब क्यों नहीं मरवाया? तब ये कहाँ थे?
देखिए, छापे बलते जब एविडेंस सामने आते तभी तो बजेंगे ना, ऐसे थोड़ी ना है। कोई कोई इलेक्टेड आदमी है, ठीक है, इलेक्टेड है तो उसी इमीडिएटली उस पर एक्शन नहीं होता है। हमने तो एक अच्छे अच्छाई के लिए ही अलायंस किया था। जब मुफ्ती साहब थे, अच्छाई के लिए, बड़े काज के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए हमने अलायंस किया था, ठीक है ना। लेकिन हमें क्या पता है, अभी हम आप, आपस में बैठे हैं, आपके मन में क्या चल रहा है, जब आप, आपका पीछे बैकग्राउंड क्या है, मेरी क्या है, नहीं आपको पता है, नहीं मुझे आपकी पता है। तो ऐसे थे, नए लोग थे, पहली बार साथ साथ आए थे, तो इसलिए वो सारी बातें होती हैं। तो अगर एक तो है कि जो सामने है, सामने क्या दिखता है, जब सामने वो तो ठीक ही था, लेकिन अभी असली बातें अंदर क्या करते थे जो है वो सामने आ रहे हैं। वहीद पारा जो है ऐसे देखने के लिए आपने देखा कि बड़ा सॉफ्ट स्पोकन, बहुत अच्छा पढ़े लिखा है, बड़ा इंटेलिजेंट व्यक्ति, लेकिन उसके क्या संबंध थे ये तो समय आने से जब चीज़ें बाहर आती हैं तभी पता लगता है ना। तो पता लगा और मुझे लगता है कि, कि जो विड्रॉल हुआ है सरकार का, तो ये सारी बातें आ रही थी जो है ऐसा ऐसा उनके ध्यान में आती हो, आ रही होंगी, तभी तो ये हुआ।
एक लास्ट प्रश्न सर, डीडीसी इलेक्शंस के द्वारा हमने देखा कि किस तरीके से बड़ी सारी पार्टीज़ ने परफॉर्म किया। भारतीय जनता पार्टी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, मगर श्रीनगर के दल क्षेत्र जो हैं कहीं ना कहीं अपनी पार्टी का था कि अच्छा परफॉर्म करेगी, बट कहीं ना कहीं उन्होंने नहीं अच्छा परफॉर्म किया। वहाँ से जो है पीपल कॉन्फ्रेंस ने अच्छा परफॉर्म कर दिया। ऑप्शंस अब लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी भी खुले रख रही है कि पीपल कॉन्फ्रेंस के साथ भी आ सकते हैं हम, कहीं ना कहीं अलायंस में अगर आना हुआ अपनी पार्टी के साथ भी आ सकते हैं, और, और कहीं दल, दल जो हैं वो भी कहीं ना कहीं ढके छुपे जो है बयान दे रहे हैं। और कहीं ना कहीं राम माधव जी का भी बड़ा अच्छा जो है सज्जाद लोन जी के साथ है कनेक्शन, क्योंकि वो उनके घर पे जो है बड़ी सारी मीटिंग्स करते थे, जैसे आपको भी पता है। आ, क्या इसमें कनेक्शन देखते हैं आप कि आ सकते हैं पीपल कॉन्फ्रेंस के साथ अपनी पार्टी के साथ सरकार बनाने वापस?
देखिए, यहाँ तक तो डीडीसी की बात है जो आप इलेक्शंस के रिजल्ट्स के बारे में कहा है आपने, आ, इस इलेक्शंस में भारतीय जनता पार्टी की तो जीत हुई है, लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो लोकतंत्र है उसकी जीत हुई है और कश्मीर के लोगों ने और जम्मू के लोगों ने बड़े खुल के जो है वोट करके जो भारतीय लोकतंत्र है उसमें अपना विश्वास दिलवाया है। जहाँ तक अलायंस की बात है, आज अभी तो पार्टी ने जो तय किया है कि हम अपने तौर पर सरकार बनाएंगे, हमारा ये फैसला है। बाकी हाइपोथेटिकली क्या हो सकता है आगे, किस तरीके से होगा, वो बात की बातें हैं। लेकिन जैसे है ना, जैसे आपने ये प्रश्न किया कि कौन नेता होगा, आप क्या बनेंगे, जैसे वैसा प्रश्न है, ये भी वैसा ही प्रश्न है। आगे क्या होगा वो तो जो है भविष्य के गर्भ में है, ठीक है। लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी जो है वो यहाँ पर अपने जो है इस मेहनत से काम कर रही है कि यहाँ पर हम अपनी सरकार बनाएंगे और फुल फ्लैज जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार होगी।
थोड़ा सा मुश्किल दिखता है वो सर, तभी ये प्रश्न था कि किसी के साथ अगर अलायंस में आना चाहें अगर आप, तो क्या आपको लगता है कौन सूटेबल रहेगा?
आज की डेट में कहूँगा कि हम उस मुश्किल को जो है पार करेंगे और अपनी सरकार बनाएंगे।
Dr Nirmal Singh ji को Dr Nirmal Singh ji क्यों कहा जाता है <laughs> वो आपने देखा होगा। और बड़े सवालों का जवाब जो है वो बड़ा चतुराई से देते हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी में पढ़ाया भी और स्टूडेंट्स के साथ जो है वो आमना सामने रहते हैं, इसलिए पता है कि कब सवाल का कब समय पे किस समय पे जवाब देना है। ये थे Dr Nirmal Singh ji हमारे साथ। कई सवाल जो है जनता के पूछे, कई जो है इल्ज़ाम थे वो भी हमने लगाए, उन्होंने स्पष्ट जवाब दिए। You are watching the Four State, कैमरे के पीछे है रघु शर्मा, मैं Gauhar signing off from.